हम लेवल ऑफ मेजरमेंट्स क्यों यूज़ करते हैं और हमारे पास किस किस्म का डेटा जो है वो आता है और डेटा की टाइप्स कौन कौन सी हैं इस लेक्चर में वो आपको बताने वाला हूँ। सबसे पहली चीज़, हम लेवल ऑफ मेजरमेंट्स इसलिए यूज़ करते हैं ताकि हम डेटा को लेबल कर सकें, और डेटा की लेबलिंग जो है इस पे डिपेंड करता है आपने कौन सी किस्म की स्टैटिस्टिकल एनालिसिस लगाने हैं। ठीक है, हाइट के डेटा पे डिफरेंट स्टैटिस्टिकल एनालिसिस लगेंगे और जो आपका नामों का डेटा यानी कि मेल कितने फीमेल कितने, इस पे डिफरेंट किस्म के लगेंगे। इस तरह से हम एनालिसिस को और भी डीपली जाके देख सकते हैं because there are many specific statistical analysis जो हम फ्यूचर में यूज़ करते हैं। मैं स्क्रीन आपके सामने शेयर करता हूँ और हमने ये चार किस्म के लेवल ऑफ मेजरमेंट्स जो हैं पिछले लेक्चर में देखे हैं। अब इन चार लेवल ऑफ मेजरमेंट को हम दो डिफरेंट किस्म की टाइप्स के अंदर डिवाइड कर सकते हैं। वो कौन कौन सी टाइप्स होती हैं वो पहले हम देखते हैं। हमारे पास जो दो किस्म का डेटा होता है, यूजुअली जब भी आप कोई एनालिसिस करते हैं, एक डेटा होता है qualitative, and the second one is called quantitative. Qualitative data जो आपको खुद बता रहा है कि इसके अंदर आप डेटा की क्वालिटी देखते हैं, ठीक है। इसमें आप quantitative के अंदर डेटा की क्वांटिटी को मेजर करते हैं, क्वांटिटी, ठीक है, जिसमें अमाउंट भी आ सकते हैं और बाकी चीज़ें भी, ठीक है। अब क्वालिटी से मुराद ये है कि इसी qualitative data को आप एक और नाम भी देते हैं, यानी कि categorical data, categorical data, ठीक है, यानी कि जिसमें कैटेगरीज आपके पास आ जाएं, और इसको आप कहते हैं न्यूमेरिकल डेटा, न्यूमेरिकल डेटा, ठीक है। अब qualitative data के अंदर जो मेन चीज़ें हैं हमारे पास qualitative data के अंदर, जिसको हम कैटेगोरिकल भी कहते हैं, इसमें दो स्केल ऑफ मेजरमेंट आते हैं, यानी कि इसमें कोई नंबर यूज नहीं होगा, नो नंबर इन्वॉल्व, यहां पे ओनली नंबर्स होंगे, ठीक है। अगर आप इस तरीके से इसको देखें तो हम इसको कैटेगोरिकल और इसको न्यूमेरिक क्यों कहते हैं, now we will see in detail कि जब आप डेटा को कलेक्ट करते हैं और वो नॉमिनल स्केल पे है, इसका मतलब उसके अंदर यानी कि नॉमिनल स्केल या लेवल पे है, इसका मतलब है कि उसके अंदर सिर्फ और सिर्फ क्या है, नेम्स हैं। यानी कि यहाँ पे अगर हमारा डेटा है इसके अंदर तो नेम्स हैं। अगर आप देखें यहाँ पे भी तो नेम्स हैं लेकिन ऑर्डर्ड वेरिएबल्स हैं साथ में, ठीक है, यानी कि ऑर्डर्ड वेरिएबल यानी कि रैंकिंग हो गई है। इसका मतलब नॉमिनल स्केल का डेटा प्लस ऑर्डिनल स्केल का डेटा आप उस डेटा को बोलते हैं कैटेगोरिकल डेटा या qualitative Data. कैटेगोरिकल और qualitative Data, ठीक है, ये याद रखिएगा, ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ है जब आप पाइथन में data analysis करेंगे या आप फ्यूचर के अंदर जब डेटा विजुअलाइज करेंगे। ये दो चीज़ें याद रखें, qualitative Data और कैटेगोरिकल डेटा जो होता है इसको हम बोलते हैं नॉमिनल या ऑर्डिनल स्केल पे कलेक्ट किया हुआ डेटा। जब हम डेटा कलेक्ट करके उनको लेबल देते हैं तो ऐसा काम करते हैं। फिर दूसरी चलते हैं quantitative में। quantitative Data के अंदर ऑब्वियसली आपके पास नंबर्स होते हैं और इंटरवल्स या रेशो होती हैं, बेसिकली इंटरवल्स या रेशोज होती हैं, ठीक है, इंटरवल्स या रेशोज हमारे पास होती हैं। और जो हमारे पास दो स्केल्स हैं बेसिकली वो इंटरवल और रेशो स्केल जो है वो इसके अंदर हम यूटिलाइज करते हैं, जिसको हम quantitative Data बोलते हैं, यानी कि इंटरवल स्केल और रेशो स्केल को। क्यों? क्योंकि ये नंबर्स इसके अंदर आते हैं। फॉर एग्जांपल 32 डिग्री सेंटीग्रेड, यहाँ पे रेशो के अंदर आ जाएं तो 10 किलोग्राम, ठीक है। सो इस तरीके से जो हमारे पास डेटा होता है इसको हम न्यूमेरिकल डेटा बोलते हैं या quantitative Data बोलते हैं, ठीक है। अब इस डेटा के अंदर हमारे पास wide variety of arithmetic operators हम अप्लाई कर सकते हैं। अरिथमेटिक ऑपरेटर्स को वाइड वेराइटी है अरिथमेटिक ऑपरेटर्स की हम अप्लाई कर सकते हैं। से फॉर एग्जांपल हमारे पास प्लस है, माइनस है, डिवाइड है, मल्टीप्लिकेशन है, एंड सो ऑन, बाकी चीज़ें हैं, बट डिपेंड करेगा कि रेशो का हमारे पास डेटा है या इंटरवल का डेटा है। So we have a lot of freedom to play with this data. और दुनिया में जो ज़्यादातर डेटा है वो बेसिकली न्यूमेरिक डेटा की फॉर्म में ही काउंट हो रहा है। ऑब्वियसली qualitative Data भी है, but we need to understand these two things in detail. यानी कि qualitative में क्वालिटी आएगी, quantitative में नंबर। कैटेगोरिकल इसे बोलते हैं, इसको बोलते हैं हम क्या बोलते हैं, न्यूमेरिकल। सो इसमें कोई नंबर नहीं है, इसमें नंबर्स आएंगे। We can actually से कि जो पहले दो हमारे पास लेवल ऑफ मेजरमेंट है वो qualitative या categorical डेटा के हैं, जो दूसरे दो हैं ये हमारे पास quantitative Data के हैं। qualitative और quantitative Data समझना बहुत ज़रूरी है। इस वजह से इसी एग्जाम्पल को मैं थोड़ा सा आगे लेके चलता हूँ। यहाँ पे आप देखें कि हमारे पास डेटा है मेल का और फीमेल का डेटा। ऑब्वियसली ये qualitative Data है। कौन सा डेटा है? qualitative. लेकिन अगर आप गौर करें अक्सर औकात यही डेटा आपको 0 और 1 की फॉर्म में मिलता है। यानी कि अगर कोई 0 आप एक्सेल में डेटा को डालेंगे तो उसमें जहाँ पे 0 लिखते हैं इसका मतलब ऑब्वियसली होगा कि ये फीमेल है, 1 है तो ये मेल को शो करता है। इसी चीज़ को हम अगर 0 1 में शो करें रहेगा फिर भी ये qualitative Data ही, लेकिन डिनोट हमने नंबर के अंदर किया है।
ठीक है, डिनोट हमने इसको नंबर के अंदर किया है। उसकी मेन रीज़न क्या है? उसकी मेन रीज़न ये है कि आप डिनोट कर सकते हैं किसी भी एक न्यूमेरिक क्वांटिटी से, लेकिन इसकी बेसिक जो है वो कैटेगोरिकल ही रहेगी। इसका मतलब ये नहीं है कि आपने यहाँ पे 0 1 लिखा, आप इसको कह दें ये क्वांटिटी है, नहीं, ऐसे नहीं लिखना। क्यों? क्योंकि 0 और 1 जो है ये डेटा कलेक्ट करने का मेथड है आपके पास, ठीक है। So you can actually translate that, आपका मतलब यही है पीछे कि ये मेल या फीमेल का डेटा है। अब हम ये करते क्यों हैं? इसको बोलते हैं डेटा को इनकोड करना, डेटा इनकोडिंग बोलते हैं। ये हम क्यों करते हैं? ये हम इसलिए करते हैं, पहली बात तो ये कंप्यूटर के लिए आसान हो जाता है, दूसरी बात ये जो डिफरेंट किस्म के सॉफ्टवेयर्स हैं वो इसको ईजीली रीड कर सकते हैं, ठीक है। तीसरी बात ये है प्रोसेसिंग बहुत कम लगती है इस डेटा को प्रोसेस करने के लिए। इसकी मिसाल मैं आपको देता हूँ। अगर मैं यहाँ पे लिखूँ FEMALE, अब यहाँ पे कितने डिजिट्स आए हैं? 1 2 3 4 5 6 अल्फ़ाबेट्स, 6 अल्फ़ाबेट्स आए हैं। 6 अल्फ़ाबेट्स की बजाय अगर मैं सीधा 0 लिख दूं तो एक अल्फ़ाबेट है। और आप ये सोचें आपके पास सेम डेटा पॉइंट यानी कि फीमेल आपके पास 26, आप सिंपली कह दें 50,000 दफ़ा लिखा हुआ है, तो आपके पास टोटल कितने पॉइंट हो गए? अगर आप गौर करें 3 लाख दफ़ा फीमेल लिखा आ गया। लेकिन ऑन the other side अगर इसको मैं 50,000 से मल्टीप्लाई करता हूँ तो मेरे पास 50,000 ही लिखा आएगा। और यही काम अगर आप मेल से करें सो आपके पास 3,000 फीमेल का लिखा आ गया। अगर आप मेल से करें MALE तो ये 4 हैं, इसको भी 50,000 से करें तो हमारे पास तकरीबन 2 लाख इनका आ जाएगा, तो 4 हैं तो ये मेरे पास 50,000 ये। इसका मतलब ये है जो काम 5 लाख, 3 और 2 5, ये वाले दोनों को मैंने प्लस किया, जो काम मैंने 5 लाख अल्फ़ाबेट्स लिख के करना था वही काम मैंने 1 लाख अल्फ़ाबेट लिख के कर, 1 लाख डिजिट्स लिख के कर लिया, सही है। और ऑन टॉप ऑफ that 0 और 1 ईजीली अंडरस्टैंड हो जाता है फॉर कंप्यूटर्स, तो कंप्यूटेशन आपकी बहुत ज़्यादा इंप्रूव कर जाती है, ठीक है। और आप ये अंदाज़ा लगाएं कि जितनी दफ़ा आप इसको प्रोसेस करना था 5 लाख को, उतना ज़्यादा टाइम लगना था। सो इस वजह से अक्सर औकात जब आप डेटा को नोट कर रहे होते हैं, you also encode the data to be very familiar with the data set. और आप देख रहे होंगे अक्सर औकात जब सोशियोलॉजी का डेटा लिखा जाता है या डिफरेंट किस्म का डेटा जो है आप काउंट इन करते हैं, तो आप वहाँ पे सिर्फ कोड्स लिखते हैं, या आपने कंप्यूटर प्रोग्राम लिखा होता है टैबलेट्स के ऊपर, आप सिर्फ चेक करते हैं या अनचेक करते हैं। So these kind of data जो बैक हैंड पे स्टोर हो रहा होता है वो बेसिकली होता वो नंबर्स की फॉर्म में ही है, लेकिन होता कैटेगोरिकल डेटा है। And that's how we learn कि quantitative Data क्या होता है, qualitative क्या होता है, कैटेगोरिकल क्या होता है, न्यूमेरिक क्या होता है। और फिर हमने देखा कि कभी कभार कैटेगोरिकल को इनकोड करके भी लिखा जाता है, लेकिन वो न्यूमेरिक नहीं बन जाता, वो रहता कैटेगोरिकल ही है, ठीक है जी। यहाँ तक आपको समझ आ गई है, that's very good. अब हम अगले लेक्चर पे मूव करते हैं।